हेलो स्टूडन वालकम टू माई यूटूब चैनल एक्सिलेंट सक्सेस ग्रूप तो स्टूडन आज हम डिस्क्स करेंगे क्लास 7 में चाक्टर 12 एलजेब्रे के एक्सपरेशन के एक्सेस 12.2 कोशन नमबर 2 दे रखाया में जो अलग अलग टम दे रखें इनको क्या करना है एड करना है एड का मतलब प्लस का साइन लगा के इनको एड करेंगे ठीक है तो 3MN जो डिजट नेगटिव में होगा उसको आपको ब्रैकिट में रखना बाकी नमबरों को नॉर्मली प्लस का साइन लगा के एड करेंगे ठीक है तो यहां पे मैंने कौमभा की जगा प्लस लगा लिया बट ये negative में है इसलिए इसको bracket में रख लेना है क्योंके 2 sign एक साथ नहीं हो सकते है यहां प्लस लगा लिया ऐ समय माइनस में है तो इसको bracket में रख लिया अब bracket में रखने के पीछे reason क्या है देखो 2 sign एक साथ वा नहीं सकते हमें 2 sign का 1 sign बनाना होगा कैसे बनाएंगे हमने rule पड़े है chapter 2 में मैंने आपको बताया था 1 में बताया था plus into minus minus होता है minus into plus minus होता है minus into minus plus होता है plus into plus होता है इन 4 rule के basic rule को यूज़ करते हुए हम इनको solve करेंगे ठीक है 3 ml अब यहां plus and minus बीच में निशान है multiply plus into minus क्या होता है minus 2 निशानों का मैंने क्या बना दिया 1 निशान plus 8 ml plus into minus क्या हो जायागा minus 4 ml यह question में add बोला है हम इसके बाहर minus तो लगा नहीं सकते लगेगा सबके बीचों plus का sign ही but already एक निशान पहले से दे रखा है तो combine करके हमने उसका एक निशान मना दिया अब देखो यह सारी like term है सबके पीचे mn, mn, mn है जो like term होंगी यानि जिनके variable सेम होंगे वही digit plus ये minus होगी 3 plus 8 कितना हुआ 11 mn दोनों minus की हों तब भी दोनों digit जुडती है अभी ध्यान लगना मैं इनका यूज़ नहीं कर रहा ये only हों जब दो sign को एक sign बनाना हो तब इनका यूज़ करना होता है अभी फिलाल दोनों digit minus की दोनों जुड़ेंगी 9 mn निशान किसका है minus का एक digit plus का हो एक minus का हो हमेशा minus करना है 11 में से 9 गया 2 mn फिर देखना बड़ा कोन है plus का बड़ा है तो निशान आएगा plus का clear अगला पाड़ देखो t minus 8 tz इसके बार minus दोने हैं ना सिदा plus लगा लो tz minus में z यहाँ minus होने हैं ना सिदा plus लगा लो z minus में t देखन देना जो like term होंगी वही plus या minus होंगी ठीक है अगर कोई digit जैसे मालो minus का 2 हो या plus का 2 हो या plus का 2 हो या minus का 2 हो दोनों का मतलब यह की है दो में से 2 minus करना है 0 आयागा दो में से 2 minus करना है 0 आयागा तो यह number हमारा plus का निशान कुछ नहीं होगा तो plus तो हो गई होगा plus का T है minus का T है T में से T क्या 0 शेम digit है minus का Z plus का Z Z में से Z गया 0 स्यम digit है बचा को 8TZ plus 3TZ दोनों का variable same है टीजर टीजर एक minus का हो एक plus का हो हमेशा minus करेंगे 5 टीजर बड़ा कोन है minus का तो निशान किसका हैगा minus का clear तीसरा पाड़ देखो minus का 7 mn plus 5 ठीक है यहाँ plus लिया 12 mn plus 2 bracket लेना चाहूं तो ले सकते हो उससे कोई फरक नहीं पड़े का यहाँ पे 9 mn minus में 8 minus में 2 mn देखो इसके बाहर minus आगे तो यह तो confirm है minus bracket में आना ही आना था बागी इसके बाहर कोई निशान नहीं है तो यह bracket उपर करो तो same ही ही रहेगा कुछ भी change नहीं हुआ plus का sign है कुछ भी change नहीं करना same वैसी लिखना है plus का sign है same as it is ही रहेगा बट यहाँ मामला थोड़ा change होगा अब देखो जरा पहर plus है अंदर minus है plus into minus minus होता है 2 mn plus into minus minus होता है 3 आ गया जो light amount उनको एक साथ रखेंगे minus 7 mn यह रहा 12 mn 9 mn and minus 2 mn mn वाले साथ एक साथ कर दिए अब जो numerical value है जैसे के 5 हो गया plus 2 minus 8 minus 3 उनके एक साथ रख लिया यह भी minus का है 8 is it minus का यह digit minus का जब दोनों digit minus के दोनों जुड़ जाती है minus का 9 mn यह भी plus का यह plus का दोनों plus के दोनों जुड़ जाएंगे दोनों को जोड़ा 21 mn देखो यह भी plus का यह plus का दोनों जुड़ जुड़ जाएंगे plus का 7 दोनों माइनस के और दोनों जुड़ जाएंगे निशान आएगा माइनस का ही दोनों जुड़ेंगी एक माइनस का हो एक प्लस का हो हमेशा माइनस करना होता है 21 में से 9 हो गए कितना बचा 12 MN बड़ा कोन है प्लस का तो निशान प्लस का एक plus का हो, एक minus का हो, दोरों minus होंगी 11 में 7 गे 4, बड़ा को ने, minus का तो निशान आएगा minus का अब आपको एक बात ध्यान लखना है, अगर दोनों like term है तो वही plus minus हो नहीं है, इसमें variable mn है, इसमें नहीं है ठीक है, यह आपका solution हो जायागा, unlike term होंगी दोनों क्योंगी इसमें mn है, इसमें नहीं है, तो दोनों plus minus नहीं हो सकते जो like होंगी, वही plus minus होंगी, तो यहां पर देखो, fourth part a plus b minus 3, bracket में रखना चाहो, रखना भी रखो, तो फरग नहीं पड़ दा क्योंगी सारे digit के बाहर कोई निशान minus का नहीं है, रख लिया, अब bracket open करना है, कर लो, same digit आएगा, a plus b minus 3, b minus a plus 3, a minus b plus 3, मैंने आपको बताया, ऐसे plus का 2, minus का 2, 2 में से 2 जाग इतना आएगा, 0, तो देखो जला, यहां पर हमारा कोई ऐसा number है, यह minus का है, यह plus का है, same है, cancel ह हो गया, plus का b है, minus का b है, इसे b गया, 0 हो गया, ठीक, minus का 3 है, plus का 3 है, 3 से 3 गया, 0 हो गया, बचा कौन b, बचा कौन a, बचा कौन 3, तो मारा अंसर हो जायागा, a plus b plus 3, ठीक, यह fourth part हो गया हमारा, अब देखो fifth part, यहां में इदे रखा है, 14x plus 10y, minus 12xy, ठीक, ब्रैकर में रख लिया, बार plus का sign, फिर कौन हमारा, minus का 13, सो और यह इसी के साथ में है, मैंने गलती से लिख दिया, यह minus का 13 ही है, ठीक है, यह मैंने गलती से कौमा लगी है, इसलिए मैंने लिख दिया, minus का 13, यहां कौमा है, plus डाल दिया, 18, minus 7x, minus 10y, plus 8xy, कौमा, प्रैस डाल दिया, कौमा ही जगा, 4xy, हम ब्रैकर उपन किया, 14x, 10y, minus 12xy, minus 13, बार plus का sign है, तो कुछ भी चैनी होगा, minus 7x, minus 10y, plus 8xy, plus 4xy, जो लाइक टम है, उनको एक साथ रख लो पहले, तो देखो ज़रा, minus का 12xy, यह लिखा, plus का 8xy, इसे लिखा, plus का 4xy, इसे लिख लिख लिया, ठीक, अब x वाले, 14x, minus 7x, और तो है ने, भाई वाले, 10y, इसमें भाई दे रखा है, minus का 10y, और तो है ने, भाई वाले, अब जो numerical value है, minus 13, plus 18, और तो है ने, minus का 12xy, दोनों डिजिट प्लस के हैं, दोनों जूट जाएंगे, 12xy, अब देखो, दो ही डिजिट है, 14 में से साथ जाएगा, कितना हैगा, 7x, बड़ा कोन है, plus का तो निशान हैगा, plus का, ठीक, यह plus का ही, minus का, 10 miss 10 के 0, एक plus का हूँ, एक minus को, हमेशे minus करेंगे, 13 miss 13 के 5, बड़ा कोन है, plus का, तो निशाना है, plus का, 12 में से बार गया, 0, कितना अंसरा, 7x plus में 5, यह हमारा, 5th part हो गया, अब डिस्कस करेंगे, इसका, part number 6, तो जहाँ कॉमा लगी है, वहाँ पर क्या डाल दो, plus का sign, 5m, 7n, 3n, 4n, plus 2, 2m, minus 3mn, minus 5, ठीक, bracket open कर लो, 5m, minus 7n, plus का निशाना तो change करने की जूरत नहीं रहती है, minus के case में change करने की जूरत रहती है, 2m, 3mn, minus 5, अब जो like time उनके एक साथ रखेंगे, 3mn, यहां रखा, और तो कोई है नहीं, इसकी जैसा, ठीक है, m वाले रखे, 5m, यह रहा, 4m, यह लिया, 2m, यह लिया, n वाले, minus 7n, 3n, और तो है नहीं, अब numerical value, 2 है, minus का 5 है, देखो, यह दोनों डिजिट minus के, minus का 3m, minus का 4 है, sorry, इसमें n है, इसमें m है, तो इसमें n नहीं है, तो यह नहीं लेंगे, यह तो अकेला ही रहेगा, हाँ, यह देखो ज़रा, 5 plus 2m, यह दोनों जुड़ेंगे, 7m हो जायागा, minus में 4m, एक minus का हो, एक plus को minus करेंगे, 4n, बड़ा कोन है, minus का तो निशान माइनस का है, एक plus को हो, एक minus को माइनस करेंगे, 5 में जुड़ेंगे, 3, बड़ा कोन है, minus का तो निशान माइनस का, यह minus का 3m, 7 में से 4 गया, किता बचा, 3m, minus 4n, minus का 3, यह हमारा part number 6 आ गया, clear? स्टूडेंगे, इनको आगे पीछे लिख दें, तो भी कोई फरक नहीं पढ़ता, ठीक है, अब जैसे कि, इसको अगर मैं आगे लिख दू, 3m, इसको इसके पीछे लिख दू, minus 4n, इसको इसके पीछे लिख दू, 3m, देको निशान वही रहते हैं, निशान में कोई फरक नहीं पढ़ता ठीक है एंस्याटे गुगों पीछे में यह अंसर दे रखा है तो आगे पीछे लिखने से कोई फ़रागर नहीं पढ़ता अब डिस्क्स करेंगे पार्ट नमबर से अबर 4X square Y लिख दिया मैंने plus यहाँ पर फिर मैंने plus लगाया minus में 3XY square plus minus में 5XY square plus 5X square Y 4X square Y लिखा plus into minus minus 3XY square plus into minus minus 5X square Y अब जो लाइक टम उनके एक सार रखेंगे X square Y है X square Y एक साथ रख लिया यह XY square है यह XY square है इनको एक साथ रख लिया एक plus का हो एक दोनों ही plus के दोनों जुड़ जाएंगे 9X square Y दोनों minus के तो वह दोनों जुड़ जाएंगे 8XY square यह हमारे part number 8 का अंसर हो जायागा क्लियर अब डिसक्स करेंगे part number 8 को sorry वो 7 था यह 8 है मारा 3P square Q square minus 4PQ plus 5 फिर bracket है कॉमा है plus लाल दिया minus में 10P square Q square plus 15 9PQ plus 7P square Q square bracket open करना शुरू किया मैंने इसके भार कोई निशान नहीं है तो plus तो हो गई होगा plus हो तो sign change करने के जूरू तो नहीं होती अब यहाँ देखो plus into minus क्या हो जाएंगा minus 10P square Q square बागी नंबरों को भी इसी तरह कैसे note कर देंगे अब जो like term है उनको एक साथ रखेंगे हम तो इसमें देखो 3P square Q square यह वाला 10P square Q square 7P square Q square एक साथ रख लिया minus 4PQ plus 9PQ और plus 5 plus 15 एक plus का हो एक minus का हो minus करेंगे साथ दस में से 3 गया 7P square Q square बड़ा को ने minus का तो निशान आएगा minus का ठीक अचा रुको इसको ऐसे करने के बज़ा देखो इसको तो as it is run दो 10P Q square यह भी plus का यह plus का दोनों plus के दोनों जूर जोड़ जाएंगे 10P square Q square एक plus का एक minus को minus करेंगे 5PQ बड़ा को है plus का तो निशान आएगा plus का दोनों plus के दोनों जूर गए 20 यह minus का plus का से में cancel हो गया बचा कोन 5PQ plus 20 यह मारे पार्ट नंबर 8 गांसर हो जायागा पार्ट नंबर नाइन के बी माइनस 4A को मा लग यह प्लस का से डालो 4B माइनस एबी प्लस 4A माइनस 4B एबी माइनस 4A ब्रैकेट उपनों को plus का साइन चेंग ने वह बच भी बार plus का साइन निशान चेंग नहीं होगे ठीक याब माइनस नहीं रखागा अब देखो यही नंबर plus में यही नंबर minus में A B में से A B के 0 यही नंबर minus में 4A के 0 4B में से 4B के जिए 0 answer आगे हमारा 0 यह part number 9 हो गया 10 देखो x square minus y square plus 1 comma गी जगा plus डाल दिया comma गी जगा plus 1 minus x square minus y square x square minus y square minus 1 बाहर देखो कोई भी निशान नहीं है minus का निशान नहीं है तो यह बिल्कुल आज़ेज आज़ेंगे जैसे दे रखें हमें आपे अब यह number plus का है यह number minus का है cancel हो गया यह number minus का यह number plus का है cancel हो गया minus का plus का है cancel हो गया बचा कौन minus x square minus y square minus 1 यह हमारे part number 10 cancel हो जायागा इसे के साथ हमारा question यहाँ पे complete होता है उमीद करता हूँ student आपको question समझे में आगया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और इस चैनल को जरू सबस्क्राइब कर लें सबस्क्राइब आपको